एसी चल रहा है तो टेम्परेचर क्या होगा? डिक्रीज होगा। क्या ऐसा होगा कि हम आए थे 70 केजी के और दो घंटे अगर एसी चले तो हम जाएँगे 60 केजी के? जय हिंद फ्यूचर डॉक्टर्स, आप सभी का स्वागत है इंडिया के अमेजिंग प्लेटफॉर्म Bhautiki Plus पर। आज हमारा टॉपिक है सॉल्यूशन एंड Concentration टर्म। तो आइए शुरू करते हैं। बात करते हैं सबसे पहले कि सॉल्यूशन होता क्या है। हमने सपोज ये पानी की बोतल ली, अगर हम इसमें एक स्पून सैंड को ऐड कर दें और उसको अगर अच्छी तरह से मिक्स कर दें तो क्या आप नेकेड आई से देख के बता सकते हैं हम इसमें सैंड को ऐड कराएँ? बिल्कुल बता देंगे। क्यों? क्योंकि sand particles due to gravity bottom में क्या होंगे? सेटल हो जाएँगे। तो लोअर पार्ट में मेनली क्या दिखेगा आपको? सैंड दिखेगा। अपर पार्ट में मेनली क्या दिखेगा? वाटर दिखेगा। इसका मतलब है कि यहाँ पे क्या होगा? दो डिस्टिंक्ट फेज बनेंगे। और ऐसे मिक्सचर को जिसमें दो डिस्टिंक्ट फेज बनते हैं क्या बोलते हैं? Heterogeneous mixture. और ऐसे हेट्रोजीनियस मिक्सचर को नाम दिया जाता है क्या? सस्पेंशन। अगर हम इसमें क्या करें, एक छोटा सा चेंज कर दें, अगर हम इसमें वन स्पून शुगर को ऐड कर दें और उसको अगर अच्छी तरह से मिक्स कर दें तो क्या आप नेकेड आई से देख के बता सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं बता पाएँगे। क्यों नहीं बता पाएँगे? क्योंकि शुगर अपनी आइडेंटिटी को क्या करती है? लूज कर देगी। और अगर शुगर अपनी आइडेंटिटी को लूज कर देगी तो क्या आप दो डिस्टिंक्ट फेज बनेंगे? नहीं बनेंगे। क्या बनेगा? सिंगल फेज बनेगा। और ऐसे मिक्सचर को जिसमें सिंगल फेज बनता है क्या बोलते हैं? Homogeneous mixture. और ऐसे होमोजीनियस मिक्सचर को ही हम क्या नाम देते हैं? सॉल्यूशन नाम देते हैं। और सॉल्यूशन में मान लिया अगर दो कंपोनेंट प्रेजेंट है तो उसको बोलते हैं बाइनरी सॉल्यूशन। अगर तीन कंपोनेंट प्रेजेंट है टर्नरी सॉल्यूशन, चार कंपोनेंट प्रेजेंट है क्वाटरनरी सॉल्यूशन। लेकिन हमारा जो सिलेबस है उसमें केवल और केवल क्या है? Binary solution. बाइनरी अगर सॉल्यूशन है तो इसमें एक कंपोनेंट को सॉल्यूट बोलते हैं, दूसरे को सॉल्वेंट बोलते हैं। जो कंपोनेंट लेस अमाउंट में प्रेजेंट होता है उसको सॉल्यूट बोलते हैं, जो लार्ज अमाउंट में प्रेजेंट होता है उसको सॉल्वेंट बोलते हैं। लेकिन यहां पर एक एग्जांपल देखिए, हमने सपोज कर लिया हमारे पास अगर शुगर सिरप है, उसमें 60% शुगर अगर 40% वाटर है, और अगर आपसे पूछा जाए कि क्या चीज सॉल्यूट क्या सॉल्वेंट, तो अमाउंट देखिए शुगर का ज्यादा है, तो आप क्या बोलेंगे कि सॉल्वेंट यहाँ पे क्या है? शुगर है, और सॉल्यूट यहाँ पे क्या है? वाटर है। और ये आंसर कैसा होगा? गलत। क्यों गलत हो गया? क्योंकि यहाँ पे दोनों सब्सटेंस की फिजिकल स्टेट कैसी है हमारी? डिफरेंट है। और जब भी दोनों सब्सटेंस की फिजिकल स्टेट डिफरेंट होती है तो हम उस कंपोनेंट को सॉल्वेंट बोलते हैं जिसकी फिजिकल स्टेट सॉल्यूशन की फिजिकल स्टेट से मैच करती है। अगर हम शुगर को वाटर में डालें तो कैसा सॉल्यूशन बनेगा? लिक्विड। इसका मतलब उसकी फिजिकल स्टेट किससे मैच करेगी? वाटर से। तो यहाँ पे सॉल्वेंट हमारा क्या होगा? वाटर होगा। आइए आगे हम बात करेंगे किसकी? Concentration टर्म की। Concentration टर्म को समझने के लिए हमने क्या करा, हमने इनको दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया, ग्रुप ए और ग्रुप बी। बात यह है कि हमने इनको ग्रुप में डिवाइड क्यों करा? हमने इनको दो ग्रुप में इसलिए डिवाइड करा क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि कौन सा टेम्परेचर डिपेंडेंट है, कौन सा टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। इस बात को समझने के लिए हमने इनको दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया। ग्रुप ए में हमने उन Concentration टर्म को रखा है जो किससे रिलेटेड है? वॉल्यूम से। ग्रुप बी में हमने उन Concentration टर्म को रखा जो किससे रिलेटेड है? हमारे मास से।
अब आप ऐसे सपोज करिए कि जैसे मान लो हमारा वेट अगर 70 केजी है और हम क्लासरूम में एंटर हुए, यहाँ क्लासरूम में एसी भी चल रहा है, आप मान लो कि दो घंटे की क्लास है, दो घंटे अगर ये एसी चलेगा तो इस रूम में किस चीज में चेंज आएगा? ऑब्वियस सी बात है टेम्परेचर में। एसी चल रहा है तो टेम्परेचर क्या होगा? डिक्रीज होगा। क्या ऐसा होगा कि हम आए थे 70 केजी के और दो घंटे अगर एसी चले तो हम जाएंगे 60 केजी के? नहीं ना। इसका मतलब है कि आप हमारी बात से एग्री कर रहे हो कि टेम्परेचर चेंज होने से मास में कोई भी चेंज नहीं होता। इसका मतलब है जिन भी कॉन्सेंट्रेशन टर्म में मास आ रहा है वो सारे के सारे क्या होंगे? टेम्परेचर इंडिपेंडेंट होंगे। और इसमें आप देखो वॉल्यूम आ रहा है, वॉल्यूम क्योंकि टेम्परेचर के साथ चेंज होता है, इसका मतलब है ये जितने भी कॉन्सेंट्रेशन टर्म है ये सारे के सारे हमारे क्या हैं? टेम्परेचर डिपेंडेंट है। तो अब हम इन कॉन्सेंट्रेशन टर्म को वन बाय वन डिस्कस करेंगे। पहले हम ग्रुप ए की बात करेंगे, फिर ग्रुप बी की। जैसे सबसे पहले हम समझेंगे क्या? परसेंट वाले टर्म। परसेंट आपको पता है हमेशा किसमें से निकाला जाता है? हंड्रेड में से। और ये हंड्रेड किसका अमाउंट होगा? सॉल्यूशन का, ठीक है। और जितने भी कॉन्सेंट्रेशन टर्म है सब में ऊपर हमेशा क्या आएगा? सॉल्यूट आएगा, नीचे हमेशा सॉल्यूशन आएगा, सिर्फ किसको छोड़कर के मोलैलिटी। मोलैलिटी अकेली ऐसी डेफिनेशन है जिसमें ऊपर तो सॉल्यूट आएगा लेकिन नीचे सॉल्यूशन की जगह क्या आएगा? सॉल्वेंट आएगा। तो आइए, जैसे सबसे पहला टर्म आ रहा है हमारा percent by volume. By volume का मतलब है ऊपर भी वॉल्यूम नीचे भी वॉल्यूम। ऊपर किसका वॉल्यूम? सॉल्यूट का, नीचे किसका? सॉल्यूशन का। ये है परसेंट बाय वेट। तो बाय वेट का मतलब ऊपर भी वेट नीचे भी वेट। ऊपर किसका वेट? सॉल्यूट का, नीचे सॉल्यूशन का। थर्ड टर्म है परसेंट वेट बाय वॉल्यूम। ऊपर क्या आएगा? वेट, नीचे वॉल्यूम। ऊपर किसका वेट? सॉल्यूट का, नीचे किसका वॉल्यूम? सॉल्यूशन का। तो आइए अब हम वन बाय वन इनको दिखा रहे हैं। जैसे सबसे पहला टर्म हमारा क्या है? Percent by volume. अगर हम इसको सिंबॉलिक रिप्रेजेंट करें तो कैसे लिखते हैं? परसेंट वी बाय वी. ऊपर वाला वी किसका होगा? हमेशा सॉल्यूट का, तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट। नीचे वाला वी किसका? सॉल्यूशन का, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। परसेंट निकालना है तो इंटू हंड्रेड। इसी में नेक्स्ट हमारा टर्म क्या रहा है? Percent weight by volume. अगर हम इसको सिंबॉलिक रिप्रेजेंट करें तो कैसे लिखते हैं? परसेंट डब्ल्यू बाई वी. ऊपर वाला डब्ल्यू किसका होगा? सॉल्यूट का, तो वेट ऑफ सॉल्यूट। नीचे वाला वी किसका होगा? सॉल्यूशन का, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। और परसेंटेज निकालना है तो इंटू हंड्रेड। इसी में नेक्स्ट हमारा कॉन्सेंट्रेशन टर्म आता है मोलैरिटी। क्या डेफिनेशन होती है मोलैरिटी की? Number of moles of solute present in one litre of solution. तो ऊपर क्या आ गए? Number of moles of solute, नीचे क्या आ गया? Volume of solution. सॉल्यूट को हमेशा बी से लिखेंगे, सॉल्वेंट को हमेशा ए से लिखेंगे, ठीक है। तो ये सॉल्यूट के मोल और ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। अगर हमें सॉल्यूट के मोल निकालना है तो इसमें दो तरीके के क्वेश्चन आते हैं, या तो क्वेश्चन में मास दिया होगा या आपको नंबर ऑफ पार्टिकल्स दिए होंगे। जनरली मास दिया जाता है, तो मास को किससे डिवाइड कर देंगे? मोलर मास से। क्या चीज आ जाएगी? मोल्स। और अगर आपको नंबर ऑफ पार्टिकल्स अगर दिए हैं तो किससे डिवाइड कर देंगे? एवोगाड्रो नंबर। और एवोगाड्रो नंबर की वैल्यू आप जानते ही हैं six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो यहां से हम नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेंगे। वॉल्यूम आपको क्वेश्चन में गिवन होगा और वॉल्यूम हो सकता है कि आपको मिलीलीटर में गिवन हो, तो मिलीलीटर को लीटर में कैसे कन्वर्ट करते हैं? थाउजेंड से क्या करेंगे? डिवाइड कर देंगे और यहाँ वैल्यू रख देंगे, और दोनों वैल्यूज रख देंगे तो क्या निकल आएगा? यहां से मोलैरिटी निकल आएगी।
इसी में नेक्स्ट हमारा टर्म आता है क्या, परसेंट बाय वेट। इसको सिंबॉलिक कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, परसेंट डब्ल्यू बाय डब्ल्यू। ऊपर वाला डब्ल्यू किसका, वेट ऑफ सॉल्यूट, नीचे वाला डब्ल्यू किसका, वेट ऑफ सॉल्यूशन। परसेंट निकालना है इंटू हंड्रेड। इसी में नेक्स्ट हमारा टर्म क्या है, मोल फ्रैक्शन। जैसे परसेंटेज हमने कहा हमेशा हंड्रेड में से निकालते हैं, इसी फ्रैक्शन हमेशा वन में से निकालते हैं। हमने सपोज कर लिया हमारे पास ये कोई बाइनरी सॉल्यूशन है, इसमें सॉल्यूट और सॉल्वेंट है। सॉल्यूट के मोल्स हमने सपोज कर लिए एन ए, सॉल्वेंट के मोल सपोज कर लिए एनबी। अगर हमें निकालना है सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन, जिसका भी मोल फ्रैक्शन निकालना है उसके मोल्स ऊपर, और इसको किससे डिवाइड कर देंगे, total moles present in the solution. नीचे हमने कहा हमेशा सॉल्यूशन आएगा। अगर हमें निकालना है मोल फ्रैक्शन ऑफ बी तो क्या होगा, number of moles of B divided by total moles. अगर हम दोनों कंपोनेंट के मोल फ्रैक्शन का सम निकालें तो मोल फ्रैक्शन का जो सम है, जितने भी कंपोनेंट सॉल्यूशन में प्रेजेंट होंगे हमेशा किसकी इक्वल होगा, वन के इक्वल। लेकिन हम बार बार कह रहे हैं कि हमारा तो कोर्स ही बाइनरी है, तो इसका मतलब है सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट दोनों के मोल फ्रैक्शन का सम हमेशा किसकी इक्वल आएगा, वन के। आप देख भी सकते हो यहां से दोनों को ऐड कर दो तो X A plus X B, ऊपर क्या आएगा N A plus N B, नीचे भी क्या है N A plus N B, N A plus N B से N A plus N B cancel out, तो ये हमने कहा किसकी इक्वल, वन के। तो अगर आपको सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन पता है, सॉल्वेंट का निकालना है तो वन में से क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पे नेक्स्ट Concentration टर्म की, तो क्या आता है, मोलैलिटी। ये हमने कहा अकेला टर्म है जिसमें नीचे क्या आएगा, सॉल्वेंट आएगा। क्या डेफिनेशन होती है मोलैलिटी की, number of moles of solute present in one KG of solvent. तो ऊपर देखिए सॉल्यूट के मोल्स आ गए, नीचे किसका वेट आ गया, सॉल्वेंट का केजी में। अगर हम सॉल्वेंट का वेट ग्राम में ले लें तो ग्राम को किलोग्राम में चेंज करना पड़ेगा, थाउजेंड से क्या करेंगे डिवाइड, तो देखो थाउजेंड ऊपर आ गया। तो ये हमारा फॉर्मूला है किसका, मोलैलिटी का। ये देखिए NEET है ना 2022 का क्वेश्चन है, बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमें दिया है in one molal solution that contains 0.5 mole of solute there is, चार ऑप्शन दिए कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। अब देखिए मोलैलिटी कितनी गिवन है, मोलैलिटी वन, तो यहां पर हमने पुट कर दिया one, and this is equal to number of moles of solute कितने गिवन है क्वेश्चन में हमको 0.5 इंटू 1000 अपॉन नीचे क्या चीज आ गई हमारी वेट ऑफ सॉल्वेंट, और 0.5 का अगर हम इसमें मल्टीप्लाई कर दें तो ये किसकी इक्वल आ गया, this is equal to 500 gram. देखिए कौन सा ऑप्शन है 500 ग्राम, तो बी इज करेक्ट आंसर, ठीक है। तो ये हम बात कर रहे थे NEET है ना 2022 के क्वेश्चन की। इसी में हमारी नेक्स्ट कैटेगरी आती है जिसको हम नाम देते हैं एडवांस कैटेगरी। एडवांस कैटेगरी के क्वेश्चन कैसे होंगे, अभी तक हम सिर्फ ग्रुप ए या सिर्फ ग्रुप बी को समझ रहे थे। अब जो अच्छे क्वेश्चंस आएंगे उनमें आपको ग्रुप ए की कोई एक यूनिट दी जाएगी, उसको कन्वर्ट करना होगा ग्रुप बी में, या ग्रुप बी की कोई यूनिट दी जाएगी उसको किसमें कन्वर्ट करना होगा, ग्रुप ए में। कैसे कन्वर्ट करेंगे, होगा क्या, आपको दिख रहा है ग्रुप ए किससे रिलेटेड है, वॉल्यूम से रिलेटेड, ग्रुप बी किससे रिलेटेड है, मास से।
और आपको एक चीज पता है, वॉल्यूम को मास में या मास को वॉल्यूम में कन्वर्ट करना है तो किसकी रिक्वायरमेंट होती है? डेंसिटी। तो जो एडवांस लेवल के क्वेश्चन होंगे उनमें आपको क्या होगा, ग्रुप ए का कोई एक टर्म दिया होगा, साथ में डेंसिटी दी होगी, ग्रुप बी का टर्म निकलवाएगा, या ग्रुप बी का कोई टर्म दिया होगा, साथ में डेंसिटी दी होगी, ग्रुप ए का निकलवाएगा। तो आपको ग्रुप ए को बी में या बी को ए में कन्वर्ट करना है। तो कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसके लिए हम आपको तीन स्पेशल फॉर्मूले दे रहे हैं, और अगर आपको ये तीन स्पेशल फॉर्मूले आते हैं तो आप ये मान के चलिए कोई सा भी क्वेश्चन आप सॉल्व कर देंगे। जैसे सबसे पहला है हमारा relation between molarity, percent by weight and density. क्या फॉर्मूला होता है? Molarity is equals to 10 into percent W by W into density. Density हमेशा ग्राम पर एमएल में होगी, upon molar mass of solute. और इसी में percent W by W into density, ये किसकी इक्वल होता है? Percent weight by volume. इसी में सेकंड हमारा रिलेशन आता है relation between molality, molarity and density. क्या रिलेशन होता है? Molality is equals to 1000 into molarity upon 1000 into density minus molarity into molar mass of solute. ये हमारा दूसरा फॉर्मूला है। इसी में थर्ड स्पेशल फॉर्मूला आता है हमारा relation between molality and mole fraction. क्या रिलेशन होता है? Molality is equals to mole fraction of solute into 1000 upon mole fraction of solvent into molar mass of solvent. जैसे अब ये देखिए क्वेश्चन है हमारा, इसी के ऊपर बेस्ड है, ये NEET 2015 का क्वेश्चन है। क्या पूछा है? What is the mole fraction of the solute in a 1 molal aqueous solution. देखिए मोलैलिटी गिवन है, क्या फाइंड करना है? Mole fraction. तो रिलेशन देखिए सामने लिखा पड़ा हुआ है, रखें यहाँ पे वैल्यू मोलैलिटी कितनी दे रखी है हमको? 1 मोलल। तो हमने देखिए मोलैलिटी की जगह 1 पुट कर दिया। This is equal to mole fraction of solute हमें फाइंड करना है। तो एक्स बी यहाँ पर क्या चीज है हमारी? Mole fraction of solute into 1000। नीचे क्या रहा है? मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट, और सॉल्वेंट के मोल फ्रैक्शन को हम क्या लिख सकते हैं? 1 minus mole fraction of solute into molar mass of solvent. Solvent देखिए यहाँ पे क्या है, कैसा सॉल्यूशन दिया है? एक्वस। एक्वस का मतलब है कि सॉल्वेंट हमेशा क्या होगा? वाटर होगा, और वाटर का मोलर मास कितना होता है? 18। एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको बताएं, ये जो कैलकुलेशन है 1000 बाई 18 Chemistry में बहुत फ्रीक्वेंटली आता है और ये हमको याद हो जाना चाहिए। 1000 बाई 18 जो होता है वो 55.55, इसको डिवाइड कर दो तो ये आ गया 1 is equals to X B upon 1 minus X B, और 1000 को 18 से अगर हम डिवाइड करें तो ये आ गया कितना? 55.55। 1 माइनस एक्स बी का यहां मल्टीप्लाई कर दो तो 1 minus X B is equal to ये आ गया 55.55 एक्स बी। 1 एक्स बी को 55.55 में ऐड कर दें तो ये कितना आ गया हमारे पास? 56.55 X B is equal to 1। या एक्स बी किसकी इक्वल आ गया हमारे पास?
One upon fifty six point five five, fifty six point five five को अगर हम रफली 57 लिख दें तो 1 को देखो 57 से डिवाइड करना है, तो यहाँ पे पहले क्या लगाएंगे, डेसिमल, ठीक है ना, ये जीरो बढ़ा दिया, अभी भी है ना डिवाइड नहीं होगा, फिर से यहाँ पे जीरो, यहाँ एक और जीरो इंक्रीज कर दिया, और 100 को अगर हम 57 से डिवाइड करें तो कितने टाइम्स जाएगा, 1 टाइम्स, तो कितना आ गया 0.01। देखिए चार ऑप्शन, किसमें 0.01 दिखाई दे रहा है, लास्ट ऑप्शन, तो कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, डी इज करेक्ट ऑप्शन। तो मिलते हैं इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।